सत्तर साल से ये लोग हमेशा हम लोग को दबाता रहा है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी तुम तुमको नहीं मिलेगा, तुम नहीं बोल सकते हो। हम फेसबुक पर लिखते हैं तो लोग जो है ना फ़ोन करता है, कॉल करता है, धमकी देता है।
के धमकी देते?
यहीं का जो है ना चमचा लोग दलाली जो करता है कौशल का। और हम लोगों का जो है ज़िंदगी बिल्कुल खतरे में है। हम हम क्या करें? हम मोदी जी अब अब तो जब Nitish Kumar का ही हाल तो मोदी जी के बारे में पूछने ने बिल्कुल चौपट है। पूरे देश को जो है ना ये हिंदू Muslim के नाम पे जो है ना बिल्कुल बांट दिया है। हम लोग कितना सौभाग्य जो है शांति से इस गाँव में हिंदू Muslim रहते थे, दोनों के बीच में ऐसा नफरत बांटा कि मैं हिंदू समझता है कि मेरा जो है ना मुसलमान दुश्मन है।
क्या नाम हुआ?
वजीउल्लाह।
क्या?
वजीउल्लाह।
वजीउल्लाह। तो Marui में सब ठीक ठाक?
Marui में का पूरे इलाके गड़बड़ है सर, बिल्कुल चौपट है।
हाँ
विकास के नाम पे विनाश का जो है ना रचाया जा रहा ढोंग। और चार ठो दलाल लोग जो उसकी दलाली कर करके ये चार ठो जो है कौशल है और उसके जो लीडर का दलाल है।
के दलाल?
और वो लोग उस, उ, उसके लोग चमचे लोग, हम लोग अगर आवाज़ उठाते हैं तो वो लोग बोलता है कि तुम लोग कौन होता आवाज़ उठाने वाला।
कौशल और उसका लीडर माने
सत्तर साल से ये लोग हमेशा हम लोग को दबाता रहा है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी तुम तुमको नहीं मिलेगा, तुम नहीं बोल सकते हो। हम फेसबुक पर लिखते हैं तो लोग जो है ना फ़ोन करता है, कॉल करता है, धमकी देता है।
के धमकी देते?
यहीं का जो है ना चमचा लोग दलाली जो करता है कौशल का।
मतलब मुसलमाने में?
हाँ हाँ मुसलमान है, मुसलमान हिंदू सब जो है ये मेरा इलाका बिल्कुल जो है पिछड़ा है, अति पिछड़ा है, विकास के नाम बिल्कुल नहीं। वो तो पूर्णिमा यादव और उनके जन पति जो है कौशल कुमार यादव जी कभी भी जो है नहीं आते, सिर्फ विकास का वक्त आता है बिल्कुल जो है ना चले आते हैं और जो है ढोल बाजा करके इकट्ठा करवा देते हैं पब्लिक को चुनाव के समय।
चुनाव के समय। हम्म।
और यहाँ विकास में आप चारों चार रोड है Nawada जाने का, कोई भी रोड से आप जाइएगा तो आप बिल्कुल जो है ना थकान महसूस कीजिएगा, आ, आ करके आप जो है ना सो सोने का ही रास्ता है, पढ़ नहीं सकते। हम लोग जो है ना पढ़ने जाते हैं यहाँ से जो है पटना या जहाँ कहीं भी जाते हैं वहाँ देखते विकास है, यहाँ आते तो जो है ना मुरझा जाते हैं हम लोग, कैसा गाँव है।
हम्म।
और यही वजह से यहाँ यहाँ के लोग अशिक्षित हैं बहुत ज़्यादा, उसकी यही वजह है कि रोड नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है और जो है ना सही जो है साधन नहीं है पढ़ने का, बिल्कुल जो है ना चौपट है पूरा जो है ना Govindpur. कहीं भी आप जाइएगा तो यही आप, आपको मालूम होगा कि बिल्कुल जो है विकास के नाम पे टोपी है।
अच्छा, कौशल जी के बारे में जो बोले कुछ लोग उनके हैं यहाँ, तो कौशल जी उनको फ़ायदा देते हैं कुछ?
हाँ वही वही कौशल जी उनको फ़ायदा ज़रूर देते होंगे, लेकिन हमारे हिसाब से तो नहीं, एक के दो आदमी है जो जो है ना राशन वासन का जो है ना चलता है उनका तो उनको फ़ायदा है, लेकिन इन लोगों को तो सिर्फ दलाली के अलावा कुछ नहीं होता होगा मेरे हिसाब से। बाकी जिससे पूछेगा आप यही बात बोलेंगे, लेकिन डरने वाले लोग यहाँ ज़्यादा है, बुज़दिल लोग हैं, जिसकी वजह से विकास नहीं हुआ। जो लोग जाना नहीं चाहते विकास उसके पास, कौशल जी से डरते हैं, नेताओं से डरते हैं, कुछ कोई डायनासोर नहीं है, लेकिन जो है ना एक डर खौफ पैदा कर दिया गया आवाम के अंदर में कि तुम मत बोलो, तुम मत जाओ उसके पास, तुम सवाल मत करो।
किससे डरते हैं कौशल जी? डायनासोर हैं कौशल यादव।
हम हम जो है ना पिछले दिन जो है पोस्ट लिखे थे, उस पर जो है ना हमको जो है कॉल धमकी आने लगा कि तुम जो है ना हम हम उसमें लिखे थे कि हम जो है ना पिछले पाँच साल का जो है ना हिसाब चाहते हैं, पिछले पाँच साल मेरा विधायक रहे हैं तो आप हमको जवाब दीजिए कि पाँच साल पूर्णिमा यादव यादव के मतलब पश्चिम मंजर में कि आपने पाँच साल में क्या किया, अगर आप कीजिएगा तो हम आपको वोट करेंगे और नहीं कीजिएगा तो फिर आपका जो है ना सुपड़ा साफ होगा।
किसके? पूर्णिमा यादव। हम्म, तो क्या धमकी दे दिया?
धमकी और ये वही दलाल लोग, चमचमान लोग जो जो है ना उसका उस, उसका जो है ये करता है।
तो अब इतना बोल रहे हो तो कितना आएगा धमकी?
कोई धमकी आ तो सब डर खौफ नहीं है, डर और खौफ नजर नहीं आवेगा।
तो फेसबुक पोस्ट डिलीट कर दिए थे।
तो डिलीट तो खाबो नहीं हो सकते, सब लोग जो मेरा गवाही है, मेरे साथ है सब। और और इसलिए मैं नहीं, मैं, मेरा सियासत से कोई रब्त नहीं है, सिर्फ शिक्षित होने के नाते मैंने थोड़ा बहुत सीखा है, पढ़ा और बाहर जा करके तो हमको मालूम हुआ।
क्या पढ़ा?
मैंने जो Patna University में बीए किया, एमए किया Patna University से, और वहाँ से पढ़ने के बाद हमको मालूम हुआ कि अभिव्यक्ति की आज़ादी आर्टिकल उन्नीस के तहत है, जिसे हमें जिस, जिसके ज़रिए हमें यह हक मिलता है कि हम अपने आवाज़ को उठाएं, अपने समाज की आवाज़ को उठाएं, और अगर विकास नहीं हुआ अपने इलाका में तो अपने विकास के लिए आवाज़ उठाएं जहाँ तक हो सके।
हम्म, तो कोई अच्छा उम्मीदवार जो यहाँ विकास कर सकते हैं?
आ, अभी तो जो है ना हमारे इलाका में जो है पिछले बार जो Kamran जी लड़े थे, वो हम वो, वो उससे मेरा कोई संबंध नहीं है, लेकिन उसका समाज में बहुत काम है। वो नहीं भी जीते तब भी हर समाज के लोगों को लेके चलते हैं और हर दुख दर्द में उसका साम, ये साथ रहते हैं।
कि कि Muslim है इसलिए बोल रहे हो?
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा कोई बात नहीं। अगर अगर कोई हमारे समाज के अलावा हिंदू भी होता तो मैं हम उसी लिए बोलते, इसी तरह की बात बोलते हैं। अगर विकास होता, विकास नहीं होगा सर तुम क्या बोलेंगे, बोलिए।
Kamran क्या है?
Kamran कुछ नहीं है अभी, सिर्फ जो है अपने इलाका के जो है ना जाने माने व्यक्ति हैं जो जो है सामाजिक काम करते, सामाजिक सेवक हैं।
तो पार्टी में है, रालोसपा में है ना।
रालोसपा में भी रालोसपा में है, लेकिन देखिए इस बार टिकट मिलता है नहीं मिलता है वो जो है ना आगे पता चलेगा। अभी तक कुछ जो है इन्फॉर्मेशन हम लोग तक नहीं पहुंचा है।
पिछली बार तो निर्दलीय लड़ गए थे,
पिछले बार निर्दलीय लड़ गए थे और इतना बेहतरीन जो है ना काम, ये इतना अच्छा वोट लाए थे बगैर जो है ना किसी चीज़ के, पाँच छः हज़ार से बहुत कम के वोट से जो है हारे थे।
पाँच छः हज़ार वोट से आ रहे थे। हम्म।
अब बिल्कुल जो है हॉस्पिटल का जो है ना पिछले सात आठ नौ साल से जो है ज़मीन पड़ा हुआ है और जो है पिछले बार भी यही है।
आज अब अब बताओ Nitish Kumar का काम कैसा?
Nitish Kumar का काम भी बिल्कुल चौपट है, हम भी उससे गुस्सा है। हम लोग मुसलमानों के साथ नाइंसाफ़ी हुआ, एनआरसी के नाम पे धोखा दिया गया और जो है ना पलटू राम तो बिल्कुल जब जा, सब जानवे करते हैं, बिल्कुल पलटू राम है। जब जिधर मफात आया उधर पलट गया। देखा गया इधर जो है ना क्या बोलते हैं आरजेडी के साथ रहेंगे तो जो हो सकता है कि जो है उधर दबाव पड़ेगा तो जो है ना हमारा जो है सुपड़ा साफ कर दे, तो उधर ढुल गया और जो है हम लोग का एनआरसी के एनआरसी में जो है सपोर्ट कर दिया उसको। दूसरी चीज़ की जो है ना Nitish Kumar जी अभी पिछले सात महीने पहले मैंने जो है एक फॉर्म भरा था उर्दू अनुवादक का, उसका जो है ना अगस्त में जो है ना नोटिफिकेशन निकला था, एग्ज़ाम का डेट भी निकला था, और लेकिन फिर भी जो है ना ये जो है ना आपदा की वजह से, कोरोना काल की वजह से उसको भी कैंसिल कर दिया गया और हम लोगों का जो है ज़िंदगी बिल्कुल खतरे में है। हम हम क्या करें, हम हम पढ़े लिखे इतना ज़्यादा जो है इसीलिए कि, कि हम जो है ना टपला खाएंगे।
अरे कोरोना के चलते चुनाव नहीं रुकेगा, वैकेंसी रुक जाएगी।
हाँ वैकेंसी रुक जाएगी। सुप्रीम कोर्ट भी जो है ना अपने जो है ना बात में जो, जो उसका काम होना चाहिए वो काम नहीं कर रहा है, वो जो है ना इसको खारिज कर दिया पिटीशन को कि नहीं है ये होए होए करेगा, क्या बोलते हैं ये चुनाव, और ये और जो है ना ये एग्ज़ाम नहीं हो सकता, चुनाव हो सकता है, जेई मेंस का, जेई का और मेंस का एग्जाम एग्जाम जो है ना हो सकता है, अब ये क्या बोलते हैं होगा, और जो है ना क्या बोलते हैं इलेक्शन भी होगा,
चुनाव। जेई मेंस का तो एग्जाम लेने नौकरी देना है उससे थोड़े, वो तो एडमिशन होता है ना कॉलेज में,
एडमिशन होगा तो एडमिशन होगा तब ना पड़ेगा सर, इतना मेहनत से लाखों लाख व्यक्ति।
तो इसलिए एडमिशन देना है ही है, चलो दे दो। यहाँ नौकरी देना है,
हाँ नौकरी पिछले बार भी हम तो जो है सात साल दो हज़ार चौदह तैयारी कर रहे थे, उस वक्त भी जो है मोदी जी जो है लोचा कर दिए, नौकरियाँ निकाल रहे हैं, पढ़ के क्या करें। यूपीएससी की तैयारी की एक डेढ़ साल, देखिए लोचे इधर चल रहा है।
कहाँ जाकर तैयारी की यूपीएससी?
पटना में तैयारी की सर।
अच्छा, अब मोदी जी कैसे लगते?
मोदी जी अब अब तो जब Nitish Kumar का ही हाल तो मोदी जी के बारे में पूछने ने बिल्कुल चौपट है, पूरे देश को जो है ना ये हिंदू Muslim के नाम पे जो है ना बिल्कुल बांट दिया है। हम लोग कितना सौभाग्य जो है शांति से इस गाँव में हिंदू Muslim रहते थे, दोनों के बीच में ऐसा नफरत बांटा कि हिंदू समझता है कि मेरा जो है ना मुसलमान दुश्मन है, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं, अभी भी हम नहीं समझते। मेरा हिंदू भी भाई है, सब सारे समाज के लोग हमारा हमदर्द है, हम उसके सुख में साथ देंगे, वो मेरा साथ देगा। लेकिन मोदी जी ऐसा जो है ना ताश खेले हैं कि जो है ना टोपी हो गया पूरा।
तेजस्वी?
तेजस्वी कुमार यादव का जो है ना भी जो है ना पंद्रह साल जो है रहा है, लेकिन जो है हो सकता है पिछले पंद्रह साल में जो है कुछ सबक सीखा हो तो उम्मीद है कि जो है ना कुछ करे, लेकिन जो है ना वो भी कटघरे में है, ऐसा नहीं कि वो भी जो है ना सुर, सुर, सुरमा है, जो है साफ वो बोलेंगे, हम किसी का दलाली नहीं कर सकते कि हाँ जो है ये मेरा दलाली जो है बोलेंगे। पंद्रह साल वो भी जो है टॉप चौपट किया है, हो सकता है पंद्रह साल में जो नौजवान है, युवा है, युवा के लिए कुछ करने का जो है ना उम्मीद उसके उसे किया जा सकता है।
अरे Pappu Yadav?
Pappu Yadav दो ही ठो जो है ना, दो ही को हम समझते हैं कि जो है ना मेरा रहनुमा कायद है, जो हक की आवाज़ जो है पूरे हिंदुस्तान में लगा रहा है, एक Pappu Yadav और दूसरा असदुद्दीन ओवैसी, जो हमारे और हर छोटे हर कमज़ोर हर बेबसों का सहारा, बेबसों की आवाज़ है। और Pappu Yadav को जो है को भी हम फॉलो करते हैं और उसके जो है ना जो मतलब गरीब को कमज़ोरों का जो है ना आवाज़ उठाते हैं, डॉक्टर की बात, मेडिकल की बात हो, पेशेंट की बात हो, उसके लिए जो है पटना Patna University के पास भी बहुत बार उसका जो है धरना उरना हुआ उसके Nitish Kumar के खिलाफ कि आप जो है ना इस इन लोगों को जो है देखिए खाली सुरमा बड़ी बड़े बड़े लोगों के बाल बच्चों को क्यों इलाज करते हैं, सबका इलाज होना चाहिए, पीएमसी सबका जो है ना है।
यानी नाराजगी है, यहाँ भाषण हो रहा है, है। यहाँ नीतीश से भी नाराजगी, तेजस्वी से भी नाराजगी, Lalu Yadav?
Lalu Yadav वही दिन थे, तेजस्वी के पिताजी हैं, ते, ते, उस जब जो है Lalu Yadav इस Bihar में जो है ना सीएम थे तो जो है ना कम से कम सौभाग्य तो बना हुआ था हिंदू Muslim इस तरह का जो है ना जहर नहीं उगला गया था। अब पंद्रह साल जो है ना वो राज किए हैं, पंद्रह साल ये राज किए हैं, उम्मीद तो यही जगाया जा रहा है कि जो है ना Nitish Kumar से अच्छा जो है ना सियासत करेंगे और जो है तेजस्वी युवा है, पढ़ा लिखा है, हो सकता है, हो सकता है क्या पर पूरा उम्मीद है कि जो एक तब्दीली की उम्मीद जो है ना की जा सकती है Tejashwi Yadav और जो है ना महागठबंधन के लोगों के ज़रिए।
Pappu Yadav भी पसंद है, तेजस्वी भी पसंद
हाँ, लेकिन जो हमारे इलाका में जो है ना लड़ेगा उसको हम वोट करेंगे, ज़रूरी नहीं है कि मेरे यहाँ जो है
है। चिराग पासवान के बारे में क्या विचार है?
चिराग पासवान के बारे में बहुत ज़्यादा हमको जानकारी नहीं है, लेकिन जो है ना वो भी जो है कभी कभार जो है ना अपने पार्टी के जो है ना एनडीए के खिलाफ जो है ना बोलते हैं अगर वो गलत रहता है तो।
एक चीज़ है, Nitish Kumar कहते हैं हम कब्रिस्तान की घेराबंदी किए, इसके नाम पर Muslim Nitish Kumar को वोट।
हाँ, तो कब्रिस कब्रिस्तान की घेराबंदी इस तरह के और इस तरह के Muslim समाजों के और कुछ काम के ज़रिए मुसलमानों को जो है ना लपेटने की, मुसलमानों को जो है बेवकूफ़ बनाने का एक जो है ना साजिश किया गया, इस तरीके से लूटा गया, बेवकूफ़ बनाया गया, वोट बटोरा गया, यही हुआ और कुछ तो हुआ नहीं, बड़ा बड़ा काम तो हुआ नहीं। अगर आप बड़ा काम कब होता जब आप जो है अल्पसंख्यक संख्यकों के लिए स्कूल खोलते अलग से, separate school, separate college, separate जो है ना मेडिकल कॉलेज या फिर और और भी इस तरह के काम, ये तो हुआ नहीं। ये काम करता हूँ मान लें,
सेपरेट क्यों? कोई नहीं, कोई एज में पढ़ने में क्या दिक्कत है? जहाँ जहाँ Muslim भी पढ़े, हिंदू।
दिक्कत वो कुछ नहीं है, लेकिन जब आप बात किए सर कि जो है घेरा कब्रिस्तान की घेराबंदी, तब हम बोले कि जब हम जानते कि मेरे लिए आपको दर्दी है, हम दर्द हैं, आप मेरा काम करना चाहते।
अलीगढ़ Muslim विश्वविद्यालय का तो यहाँ सेंटर खुले थे।
सेंटर खुला था, लेकिन आपको परिस्थिति पता है कि 10 साल से जो है ना कांग्रेस भी उस वक्त किया, और जब जो है ना क्या बोलते हैं किशनगंज के लोग जो है आवाज़ उठाए।
अच्छा एक चीज़ है, Nawada से हैं आप, Govindpur विधानसभा Marui गांव, तो Nawada में आपके एक एमएलसी हैं सलमान रागिब मुन्ना, वो कैसे हैं?
हाँ, अब देखिए सलमान रागिब और कौशल जी दोनों साथी हैं, दोनों जो है ना एक दूसरे के जो है ना साथ रहते हैं। आना तो किसी का होता नहीं है। पिछले दिन जो है ना लोग गए थे यहाँ से स्कूल के, के ताल्लुक से, उन्होंने जो है ना आश्वासन दिया है, लेकिन ऐसा आश्वासन तो जो है ना पिछले बार भी सलमान रागिब जी जो है ना आश्वासन यकीन दिलाया है कि आप लोग का जो है ना स्कूल बनेगा।
बतौर नेता मुन्ना कैसे हैं ये बताइए।
बतौर नेता जो है ना बिल्कुल उसी प्रकार के हैं, काम हो वाम वो नहीं है, बस सिर्फ जो है ना वही सब चलता है उसका। बतौर नेता भी हमको जो है
गुस्सा कम गया अब थोड़ा लगता है मुन्ना जी के नाम पर।
नहीं ना नहीं ना गुस्सा कम, जितना गुस्सा देखिए सर हमारा हक बनता है कि नहीं, हम गुस्सा करेंगे तकलीफ हमको है,
नहीं, जितने आक्रोश से आप कौशल यादव के खिलाफ बोल रहे थे, नीतीश सलमान
कोई नहीं कुछ नहीं। सलमान रागिब अच्छा जोर है, गलत है तो गलत है, ऐसा नहीं कि जो है ना उनको ही लगेगा, वो उन काम ही नहीं किया सलमान रागिब जी उनके जो है ना साथी जो है ना क्या बोलते हैं
लगातार कई साल से एमएलसी है ये ना, क्या नाम बताया?
कई साल से एमएलसी है बिल्कुल। वजीउल्लाह।
वजीउल्लाह। पी Patna University से पीजी किए हैं, ग्रेजुएशन भी वहीं से है। काफ़ी आक्रोशित हैं Nitish Kumar को लेके यहाँ के स्थानीय जो विधायक हैं पूर्णिमा यादव और सलमान रागिब मुन्ना को लेके भी, मोदी को लेके भी। तो युवा हैं और इनको अगर ये फेसबुक पे लिखते हैं तो धमकियाँ मिलती हैं और इतना कुछ बोल दिए हैं तो क्या होगा इनके साथ। खैर जो हो, इनकी बातों से आप कितने सहमत हैं, क्या सोचते हैं, प्रतिक्रिया अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं तो पेज को फॉलो लाइक कर लें और वीडियो को शेयर कर लीजिए ताकि इनकी आवाज़ जिसे दबाई जाती है वो ज़्यादा दूर तक जा सके, ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। जय भीम, जय भारत।